इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि अगर हम अपने कंप्यूटर या Laptop का password हटाना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। वो बहुत ही कम समय में हम इसको हटा सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सर्च पे जाएंगे, सर्च पे क्लिक किया और यहाँ पे लिखेंगे कंट्रोल पैनल। ये कंट्रोल पैनल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे कंट्रोल पैनल पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद यहाँ पे दिया गया है यूज़र अकाउंट्स, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे ये यूज़र अकाउंट्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे ये अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा, local account administrator password protected. तो ये जो कंप्यूटर है password प्रोटेक्टेड है, तो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है password प्रोटेक्टेड। तो हम यहाँ से ये हटाना चाहते हैं password प्रोटेक्टेड, इसको यहाँ से हटाना चाहते हैं। हम इसको बिना password के यहाँ पे सेट करना चाहते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जाएंगे मैनेज अनदर अकाउंट, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा, Dell local account administrator password protected, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन हमारे पास आ जाएंगे, चेंज the account name, इसके बाद सेकंड है चेंज the password, और इसके बाद है चेंज the account type, और इसके बाद है मैनेज अनदर अकाउंट। ये ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे आ गया है। अब हम यहाँ से ये जो लिखा हुआ है password प्रोटेक्टेड, इसको यहाँ से हटाना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे चेंज the password यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा, local account administrator password protected. ये हम यहाँ से हटाएंगे password प्रोटेक्टेड। तो इसके लिए हम यहाँ पे करंट password, इसका मतलब ये है कि जो हमारे कंप्यूटर में password लगा हुआ है उसको हम यहाँ पे लिखेंगे। तो हमारे कंप्यूटर में password लगा हुआ है 123456, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 123456। ये लिखा। लिखने के बाद इसके नीचे दिया गया है न्यू password. तो न्यू password को हम यहाँ पे ब्लैंक छोड़ेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, इसको ब्लैंक छोड़ा। इसके बाद कन्फर्म न्यू password, इसको भी ब्लैंक छोड़ा। इसके बाद टाइप ए password हिंट, इसको भी ब्लैंक छोड़ा। इन तीनों को हम यहाँ पे ब्लैंक छोड़ेंगे और इसके बाद यहाँ पे चेंज password यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो, यहाँ पे ये जो है डेल लोकल अकाउंट एडमिनिस्ट्रेटर, यहाँ पे password प्रोटेक्टेड यहाँ से हट गया है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे कंप्यूटर से password यहाँ से हट गया है। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से हम अपने कंप्यूटर से password को हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा, अगर हमने अपने कंप्यूटर में password लगाया हुआ है तो उसको हम अपने कंप्यूटर से कैसे हटा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।